नमस्ते फ्रेंड, स्वीट होम के स्वीट किचन में आप सभी का स्वागत है। आज मैं व्रत के लिए फलाहारी आलू बनाने जा रही हूँ, जो कि बहुत ही स्वादिष्ट, टेस्टी और चटपटा बन कर के तैयार होता है। ये आलू हर कोई व्रत में खाना चाहता है। इसके लिए मैं तीन चार आलू लूँगी और फ़ोरन के लिए मैं जीरा, लाल मिर्च लूँगी। फिर मैं सभी आलू को काट लूँगी छोटे छोटे। फिर मैं कच्ची मूंगफली लूँगी। मसाले में आप इच्छा अनुसार मैं यहाँ धनिया, लाल मिर्च, हल्दी, नमक ली हूँ, घी ली हूँ, धनिया पत्ता बारीक काटी हूँ, नींबू और कद्दूकस किया हुआ अदरक लूँगी। अब गरम कढ़ाई में मैं दो टेबल स्पून घी डालूँगी और सारे मूंगफली को पहले फ्राई कर लूँगी धीमी आंच में। अब यहाँ पे मैं दो टेबल स्पून घी डाल रही हूँ और इसमें मूंगफली को डाल के अच्छे से फ्राई कर लूँगी। यहाँ पे मेरा मूंगफली फ्राई होके तैयार हो गया है। मैं इसे एक अलग प्लेट में निकाल कर के रख लूँगी। फिर से मैं गरम कढ़ाई में दो चम्मच शुद्ध घी डालूँगी। फलाहारी की सारी रेसिपी शुद्ध घी में बनती है तो वो बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। आप चाहें तो इसमें तेल भी यूज़ कर सकते हैं। अब मैं फ़ौरन डालूँगी जीरा, लाल मिर्च। आप चाहें तो यहाँ पे हरी मिर्च भी ले सकते हैं फ्रेंड। फिर मैं ग्रेट किया हुआ कद्दूकस किया हुआ अदरक डाल रही हूँ और इसे अच्छे से सुनहरा होने तक भून लूँगी। भूनने के बाद इसमें कटी हुई आलू डालूँगी। कटी हुई आलू आलू को डालने के बाद मैं थोड़ी देर अच्छे से भूनने के बाद इसमें अपने स्वाद अनुसार नमक, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर और यदि आप व्रत में हल्दी खाते हैं तो हल्दी डालिए, नहीं खाते हैं तो नहीं डालिए। ये सारे मसाले मैं इसमें डाल रही हूँ। फिर उसके बाद इसे थोड़ी सी क्रिस्प होने तक चलाएंगे। जब ये हमारा आलू क्रिस्प हो जाएगा तो मैं यहाँ पे भुनी हुई मूंगफली डाल दूँगी और कुछ देर तक इसे चलाऊँगी। जब ये अच्छे से भून करके क्रिस्प हो जाएगा तो मैं इसमें आधी नींबू निचोड़ूंगी। यदि आप अमचूर खाते हैं तो अमचूर पाउडर डाल दीजिए, यदि नहीं खाते हैं तो ताज़ी ताज़ी नींबू की रस डालिए।
फिर थोड़ी देर चलाइए फ्रेंड। ये देखिए कितना चटपटा लग रहा है। अब मैं इसमें बारीक हरी धनिया पत्ता काटी हुई डालूँगी। ये हमारा फलाहारी आलू बन कर के तैयार है। अब इसे आप सर्व कीजिए। ये देखिए कितना टेस्टी बन कर के तैयार हुआ है। Thank you so much friend. आपको यदि ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें।